हेलो जी, असलाम लेकुम, नमस्ते, सब्सक्राइब करेंगे विकली रीडिंग फर आल दा जोडिक साइन, यह वला हफ्ता आप लोगों के लिए कैसा रहेगा, आप लोगों के लिए क्या प्रेडिक्शन है, क्या मैसेज़िस है, जनल रीडिंग, जनल मैसेज़िस, एन जनल प प्राशी, जिस पे भी आप अपने डेट बर्द के लिहाज से, जो भी आपका जोडिक साइन बनते हैं, उसको आप चूज करेंगे, ठीक है, टाइम स्टैम नेचे दिये वे होंगे, कमेट में, और इन बाक्स में भी आप देख सकते हैं, वाँ पे, तो स्टार्ट करते हैं, आज की रीडिंग, आपने गया करने वीडियो को लाइक, शेर चैनल को सब्स्राइब करने नहीं भूलना है, कमेट में अपना फीडबेक मुझे जरूर देंगे, और स्टार्ट करते हैं, आज की रीडिंग, लेट्स गो, कि आप लोग के लिए ये वाला हफता कैसा रहेगा जी, सबसे पहले, Aries, Leo, Sagittarius, आप लोग के लिए देख लेते हैं, कि ये वाला हफता कैसा रहेगा, लोग ली क्या मैसेजिजीजीज हैं, 10 of Swords, oh my god, justice, oh my god, you could be dealing with Libra, आप हो सकता Libra, Gemini, Aquarius के साथ डील कर रहे हैं, and Knight of Pentacles, let's see, अब ये 10 of Swords क्या है आपकी लाफ में, what is this happening, okay, more 8 of Swords energy, अच्छा कोई ऐसी चीज है आपकी लाइफ में, जिसको लेके आप definitely बहुत tension में हैं, stress out भी हैं, समझ नहीं आ रही, कोई चीज खतम हो रही है, end हो रही है, और आपको समझ में नहीं आ रही है, कि ये सब कुछ कैसे हो रहा है, आपकी Emperor, okay, आप हो सकता है, Ares के साथ डील कर रहे हैं, okay, 10 of Pentacles, Ace of Cup, bottom of the deck, we have the Hermit, okay, आप में से हो सकता है, आप विरको के साथ डील कर रहे हैं, Taurus, Capricorn, Ares है यहां पर strong, आप हो सकता है, साच डील कर रहे हैं, Air Sign के energy बहुत है, आप देख सकते हैं, यहां पर 2 of Swords, 4 of Swords, और Hermit, यहां पर energy बहुत ज्यादा confuse हो रही है, ठीक है, हो सकता है, आप इसी चीज़ को लेके बहुत ही ज्यादा confuse हैं, आपको नहीं समझ आ रही, हो सकता है future को लेके आप बहुत confused है अपने future को लेके अपने बच्चों की future को लेके अगर आप married है लेकिन अगर आप single है तो आपको अपने future को लेके बहुत ज़्यादा tension है, बहुत ज़्यादा stress है हो सकता है आप student है इस वक्त with a page of source, ठीक है आप अभी study कर रहे हैं जब तक आपकी study complete नहीं होगी एक professional degree आपको नहीं मिलेगी तब तक आपके लिए ही tension रहेगा और हो सकता है आपकी कुछ लों के लिए आपके पास औरेड़ी एक degree है professional degree लेकिन आप job की तलाश में है जो आपको नहीं मिल रहा है तो हो सकता है आप अपने parents पे, अपनी family पे codependent है और ये चीज़ आपको बहुत तंग कर रही है अगर specially आप अपनी family पे, अपने parents पे अपने father पे, किसी और पे codependent है financially ये चीज़ आपको बहुत disrupt कर रही है, बहुत ज़्यादा तो उस वज़य से tension है, मुझे से लगता है कि आपको, आप बहुत कोशिश में है with the night of pentacle, कि आपका काम शुरू हो जाए, आपका business चल पड़े अगर आपको बिजनेस कर रहे हैं, तो उसमें आपको भी success इतनी stability नहीं है, अगर आप एक government job के person भी है, let's say आपकी government की job है आपकी, या आपके parents की तो आप इतना expect नहीं कर सकते किसी से कुछ न कुछ तो tension है, जो आपको अपने future को लेके या अपने बच्चों के future को लेके आपको tension है यह चीज़ मुझे यहां पर नजर आ रही है, बहुत clearly इस week में आपको यह चीज़ फेस करनी पड़ सकती है अच्छा एक और चीज़ यहां पर, जो लोग student है उन लोग के लिए यहां पर definitely यह हो सकते है आपको pressure हो सकते है, parents का pressure आप पर हो सकते है student अगर आप है, कि इस field में जाना है, यह करना है वो pressure आप पर बहुत जाता है, ठीक है वो tension बहुत है, क्योंकि आपके parents की expectations आपसे बहुत जाता है high है, आपके let's say, आपके parents की expectations आपसे बहुत high है कि यह करके दिखाना है, यह complete करना है, यह करना है you know, एक competition type energy हो सकती है, जो students से मैं उनकी बात कर रही हूँ उनको यह चीज इस week में थोड़ा सा feel हो सकती है especially अगर आप किसी test की preparation कर रहे हैं, interview की, या एक अच्छे professional degree के लिए आप एक अच्छा marks लेना चाहते हैं, अपनी degree को complete करने के लिए उन पर बहुत pressure है, यह चीज मुझे नजर आ रही है और अगर आप job में हैं, ठीक है, जो लोग job कर रहे हैं, उन लोग के लिए इस week में थोड़ा सा stress रहेगा मुझे लग रहे हैं यहां पर कोई financial difficulty आ सकती है, घर की घर पर ज़्यादा responsibilities है यह आपके अचानक खर्चा हो सकता है, expenses बढ़ सकते हैं, यह कोई responsibility है जिसको लेकिए आप बहुत tension में है, जो अगर आपका boss है, वरक वली जगह पे, वो काफी थोड़ा सा disturb कर रहे हैं, आपको mentally वो कर सकता है, burden की वज़ा से, pressure की वज़ा से, जो लोग job कर रहे हैं, मैं उनकी बात करी हूँ लेकिन अगर आपका खुद का कुई business है, मुझे ऐसे लग रहे है, कि आप मेंसे कुछ लोग ने कुछ start किया है business, लेकि वो चल नहीं रहा है, जैसे आप चा रहे हो, या expect कर रहे हो, और अगर आप start करना चाते हो, तो ऐसे लगता है कि आप एक student हो, आप पे कुछ trust नहीं कर expectations thing, ठीक है, वो काम आइस्ता आइस्ता आगे बढ़ेगा, अगर आपको start करने वाले हो business, ठीक है, वो आइस्ता आइस्ता आपकी मेनत आपकी रंग लेकि आएगी, लेकिन ऐसे लग रहे है कि जिस तरह से आपके parents की expectations हैं, या आपकी expectations हैं, वैसे हो नी रहा, लेकिन अगर आ लोग सिंगल हैं, आप सिंगल लोगों की बात कर लेते हैं, या तो आपके उपर या work या study या just वेनेगा, इस इसका pressure है, अब मैं उन लोगों की बात करूंगी, जो किसी के साथ deal कर रहे हैं, लेट से आपकी relationship में किसी के साथ, ठीक है, और आपको इंतजार है कि ये इनसान या शादी की बात कब करेगा, परपोस कब करेगा, या इवन हमारे दरम्यान में proper communication कब होगा, ये इनसान अपनी feeling को कब express करेगा, या आपको ये भी tension हो सकती है, ये stress हो सकता है कि ये इनसान शादी के लिए परपोजल आपके घर कब भेज़ेगा, क्योंकि हो सकता है ये इन इनसान का वेट करके ठीक कर रही हूँ, कर रहा हूँ, जो भी है आपके माइन में लड़की ये लड़का, ये चीज़ आपके उपर आ सकती है, और अगर आप खुद सिंगल है तो आप पे pressure ज़्यादा बढ़ता जा रहा है शादी का, मुझे ऐसा लगता है, या आपको force कि जा रहा है, ये भी हो सकता है, parents की तरफ से, family की तरफ से, pressure बहुत है, society का pressure भी हो सकता है, ठीक है न, तो ये चीज़ मुझे नज़र आ रही है इस week में, लेकिन overall आपकी energy में, यहाँ पे ace of cup है, तो good news है यहाँ पे, उन लोगों के लिए, अभी इस वक्त नहीं, मुझे अस को लग रहे है कि कोई आपके साथ serious नहीं है, sincere नहीं है, तो अपनी intuition पर आपने जरूर ट्रस्ट करना है, मुझे असे लगता है कि आपकी life में new love आएगा, ज्यादा तर लोगों के लिए, it's not possible कि इसी month में आ रहा है, या इसी week में आएगा, या इसी साल में, मुझे नहीं ल relationship में है, उसमें communication problem हो रहा है, या relationship का blockage हो रहा है, कि आप आगे कैसे बढ़ेगा, commitment की तरफ कैसे जाएगा, या हो सकता है, आप ऐसे इंसान के साथ deal कर रहे है, जो कफी responsibilities में हैं, और आपको लग रहा है, इस week में आपको लगेगा, कि वह आपको avoid कर रहे है, या आप उस इं next 10 to 20 days, new year से पहले, आपको कोई reach out करेगा, आप से कोई बात करना चाता है, या आप किसी से बात करेंगे, मुझे नहीं पता ये कैसे होगा, आप करेंगे या वो इंसान करेगा, लेकिन आपकी किसी ऐसे इंसान के साथ बात जरूर होगी, जिससे आपको at least ये पता चलेगा, कि आप उस इंसान के साथ कहां stand करते हो, आपको ये clarity जरूर मिलेगी, कि आप इस इंसान के साथ कहां खड़े हैं, ये relationship किस तरफ जा रहा है, आप दोनों की direction क्या है, future क्या है, at least इस इंसान की उस conversation से, उस communication से, जो आप मिलेंगे, बात करेंगे, वो चीज़ आपको idea हो मुझे ऐसे लगते हैं, आप में से काफी सारे लोग अल्रेड़ी इस इंसान को छोड़ चुके हैं, जो तो शायद आप आपको थोड़ा बहुत explanation मिले, या आपको कोई इंसान बताना चाहेगा, basically, या ये बोलेगा, wait करो, तो ये सब कुछ आपे depend करते हैं, अगर आप wait कर स इस इंसान का, क्योंकि इस इंसान को बहुत टाइम लगना है, हो सकता है ये इंसान किसी legal battle में, या आप किसी legal battle में involved है, जिसमें थोड़ा सा time लगेगा, चीजों को settled होने में, चीजों को सही होने में, या हो सकता है ये इंसान एक serious, settled, you know, professional job की तलाश में है, या carrier एक चीज चाहिए, proposal चाहिए, शादी की बात चाहिए, वो timing पर ही होगी, जिस तरह का आपकी expectation है, लेकिन आप पे parents का, society का, और family का pressure बहुत ज्यादा है, जो single है, मैं उनकी बात करी हूँ, जो लोग already, yeah, look at this, with a hermit, four of souls, and two of souls, मुझे ऐसे लगते है कि, आप ऐसे काफी सारे लोग इस कि life में depression आ रहा है, stress आ रहा है, और आपको काफी lonely पन भी फील होगा, मतलब आपको अकेला पन फील होगा, आपको लगेगा कि आपके गिद लोग है, लेकिन ऐसे लगेगा कि कोई है नहीं, basically, it's a spiritual awakening, शायद विद a hermit, आपके लिए एक spiritual awakening से गुजर रहे हैं, जिसमें आप आपको heal करना है, समझना है, चीज़ों को, इस वक्त आपको हो सकते है, चीज़े समझना है, लेकिन वक्त के साथ साथ आइस्ता चीज़ें जरूर समझ आना शुरू होगी, relationship wise भी हो सकते है, आपको चीज़ें नहीं समझ आ रहे हैं, किस तरफ जा रहे है, या जैसे अगर आ इस वक्त उन लोग के लिए, गवर्मेंट के जाब के लिए, या अपना अगर कोई business या कहलिए, जो लोग स्टार्ट करना चाहते हैं, जिनका है, उनको मुझे improvement नजर आ रही है, लेकिन जो लोग already किसी struggle में है, उनके लिए मुझे ऐसे लग रहे हैं, क्योंकि आप decision नहीं responsibilities ज्यादा हैं, जिसकी वज़ा से आपको इस वक्त rest की जरूरत है, ताकि आप सोच समझ के सही decision अपनी life का सही रास्ता चुन सकें, 11-11, या, तो वो आपके लिए थोड़ा सा time लगेगा आपको, choose करने में, अगर स्टूर्ट, especially अगर आपको कोई profession चूस करना है, career चूस करन है, it's an ending, it's a new beginning, तो कोई चीज़ end होगी, तो उसके बाद new start आएगा, ये चीज़ भी यहाँ पर नजर आ रही है, तो that's your reading, इस वीक के लिए, या आपकी energy है, इसमें आप feel कर रहे हैं, या आप महसूस करेंगे, या action लेंगे, and I will see you later, जी, next step is Pisces Cancer Scorpio, आप लों के लिए देख लेते हैं, ये वला भी कैसर है, okay, we have the shadow side, it's a devil, and then we have a karma, दो major organa है, it's a big thing, तो आप सबते है, Capricorn, Sagittarius के साथ deal करें, Pisces के साथ, या आप खुद Pisces है, look at the devil, seven of pentacles, या आपका अपना card है, queen of cups, this is your water sign, okay, आप देख लेते हैं, what is this devil, shadow side, what is this shadow, nine of wands, okay, what is this shadow, oh my goodness, three of swords, and the emperor, हो सकते हैं, आप Aries के साथ deal करें हैं, या air sign, what is this judgment, karma, oh my god, what is this, somebody is getting their karma, एक चीज़ तो तो तहा है, या पे, कोई हैसा इंसान है, जिसने आपके साथ गलत किया, उस इंसान की life में डफिनिटी कुछ ने कुछ कुछ करमा होने वाला है, या होगा, you will see it, आप खुद अपनी आँखों से देखेंगे, इस इंसान के साथ वो काम होता हुआ, जो इसने आपके साथ किया है, और इस वक्त लग रहे है कि इस इंसान के साथ वो चीज़ हो रही है, it's like karma is hitting this person, अगर ये वो इनसान है जिसने आपके साथ गलत किया है, अच्छा, ये जो भी इनसान होगा, आपको यहाँ पर नजर आ रहे है, it's a father, यह आपका अपने father हो सकते है आपके अपनी mother हो सकती है, आपके अपने sibling हो सकते है blood relationship हो सकता है आपका इस इंसान के साथ, ठीक है, मतलब relative, cousins जो भी है, एक तो वो इंसान है और कुछ लोगों के लिए यह वो इंसान है जिसके साथ आपका relationship था, और इस इंसान में आपको hurt किया आपका दिल तोड़ा, बहुत तकलीफ थी आपको यह वो इंसान है इस इंसान को कर्मा मिल रहा है इसका जो सिस भी आपका बता दो, इस विक में आपको नजर आई है इस इंसान ने आपको बहुत तकलीफ दी, बहुत परशान किया बहुत थेंशन दी, डिप्रेस किया आपको lovers, definitely इस इस इंसान के लिए कुछ लोग के लिए क्योंकि यहाँ पे judgment और lovers का card है तो यह soulmate की card बात करता है soulmate, twin flame, जिस पे भी आपको believe है it's a soul connection आपका और इस इंसान के दर्मयान में soul contract चल रहा है it's a soul contract और sometime soul contract जरूरी नहीं है कि अच्छा हो, sometime कुछ लोग के लिए यह negative होगा क्योंकि यहाँ पर devil है, it's a negative thing क्योंकि इस इंसान ने जो आपके साथ गलती की जिंदगी का सबसे बड़ा सबक इस इंसान को आपके साथ मिलेगा या आपको सबसे बड़ा सबक जिंदगी का ऐसा इस इंसान ने सिखाया है कि आपको हमेशा याद रहेगा this is that person, okay और एक और चीज़ है, आप मैंसे कुछ लोगों के लिए आप हो सकते हैं, दोनों ही आपके लिए कुछ करें, आपके लिए कोई action ले, आपको प्रूफ करें अपना love, लेकिन इस इंसान की shadow side ये है कि ये इंसान हो सकते है अपनी ego में था, trigger था कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकते है कि ये इंसान already किसी karmic situation में है जो आपको इस इंसान ने चूज किया, हो सकते है इस इंसान ने materialistic life को चूज किया उस life को चूज किया, जो easy है, materialistic है इस contract को नहीं देखा, इस relationship को अपने soul को, अपनी heart को, अपने intuition को नहीं सुना, अब वो इंसान पच्छता रहा है ये जो भी है, और किसी और इनसान के साथ भी ऐसे लग रहे है कि आपका बहुती strong connection है, और या तो ये अलड़ी built होने वाले, ये उन लों की मैं बात करी हूँ, जो patiently wait करे हैं अपने soulmate का, to inflame का, अपने husband का, अपनी wife का, मैं उन लों की बात करी हूँ, जो patiently wait करे हैं, husband और wife का, ये अपने true partner का, lover का with the queen of cups and this person is coming, लेकिन ये जो भी इनसान आ रहे है, इस इनसान की life में कुई न कोई struggle रही है, तो आपको इस इनसान को इस इनसान के past के साथ accept करना पड़ेगा ये जो भी है इस इनसान के past के साथ आपको accept करना पड़ेगा, ये शायद आप दोनों को ही एक दूसरे के past के साथ accept करना पड़ेगा लेकिन, it's a soul contract, एक चीज़ मैं आपको बता दूँ आप कुछ लोगों के लिए ये soul contract बहुत ही difficult होगा, बहुत ही challenging है या हो रहा है अल्रेडी, लेकिन एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, this is very intense connection ये जो love है, ये जो want है आप दोनों के दर्मियान में ये बहुत intense है, आप soul contract जुरूरी नहीं है कि romantic हो, but it's a lover तो romantic है, ज्यादा तर लोगों के लिए romantic है और कुछ लोगों के लिए आपकी family के साथ connection है, आपके अपने parents, आपके blood relationship, जैसे आपके अपने father हैं, आपके भेन भाई हैं, आपकी mother हैं, वो लोग, उन्होंने आपको इतना hurt किया है, उनके साथ भी आपका contract है और हमें पता है कि past life से ये चीज़ें आती हैं, तो इस lifetime में इन लोगों के साथ आपका karmic contract है, मतलब आपको हर हाल में ये लोग तकलीफ देंगे, tension देंगे, आपको depressed करेंगे, लेकिन अगर कुछ गलत भी किया तो इन लोगों ने आप देखेंगे उनके साथ गलत होता हुआ, कर्मा तो इनको होगा, especially अगर आप water sign है किसी ने आपके को धोका दिया है cheat किया है, जूट बोल, आपका दिल तोड़ा आपको तकलीफ दी, आपको बार बार आपको आपकी बेस्ती की, आपकी इंसर्ट की बार बार ये इनसान आपको हट करतारा, बार बार इस इंसान ने आपके साथ ये सब कुछ किया, तो definitely they will see it, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि किसी को regret है, आपको आप पश्तावा है, इस इंसान को जो भी इस इंसान ने गलती की है, it's look like इनको पश्तावा है, इसे लोगों को और कुछ लोगों के लिए वो इंसान है, जिसके साथ आपका soul contract चल रहा है, romantically इस इंसान के साथ, एक बाद में और भी बता दूँ इस इंसान के साथ, क्योंकि आपका love और connection बहुत strong है, love इस इंसान के साथ आपका karmic soulmate है, इस इंसान के साथ आपका karmic bond है, love है, intensity है जब आप इस इंसान के साथ, इसे इंसान के साथ डील करते हैं, जो आपकी life में karmic soulmate बन के आते हैं, very intense, very like strong spiritual awakening और बहुत ज़्याद आपके अंदर trigger करना shadow side, और आपकी आपकी shadow side क्या होती है, आपका गुसा, आपके anger, आपका वो face जिसमें आपको चीजें unbearable होती है, आपको heartbreak होता है, sad होते हैं तो वो वो चिस काarmic है, आप control नहीं कर सकते, क्यों? क्योंकि आपकी सारी जिसें इस वज़े से बरदाश करें, इस इंसान की वज़े से जो भी, जिसके साथ भी आपका connection है चाहे वो love का connection है, चाहे वो hate का connection है it's a karmic bond ठीक है? तो अगर आप किसी के साथ love में है, इस इंसान की वज़े से आपको जो तकलीफ मिली है या मिलेगी, love के साथ you know, कहते न, रोज के साथ गुलाब के साथ कांटे भी आते है तो अगर आपको कोई लग रहा है गुलाब की तना कोई इंसान लग रहा है जिससे आपको love है, प्यार है उसके साथ कांटे भी आएंगे उसके साथ कांटे भी आपको मिल रहे है और अगर आपको किसी से लव है या लेट से अगर आप किसी से ऐसा relationship है जिसमें आप नहीं रहना चाहते लेकिन आप चाहके भी इस इंसान से नहीं रिष्टा तोड सकते क्यों क्योंकि ये इंसान आपका बाप है, भाई है भाई है, भैन भाई है, सिबलिंग है या जो भी है, इवन आपके जिस पार्टनर के साथ आप हैं, उसके साथ ये इंसान जुड़े वे हैं, तो कुछ न कुछ तो है तो आपको accept करना ही पड़ेगा ये इस तरह का मैं आपको कार्मिक कॉंट्राक्ट बता रही हूं, सोल कॉंट्राक्ट आपसे जुड़े वे लोगों के साथ आपका ये कनेक्शन है और ये रहेगा, तो आप इंचीजों से इलादा नहीं हो सकते, हाँ इसने आपके साथ गलत किया, मैं आपको बता रहे हूं उनके साथ कर्मा होगा या आपको कर्मा पर छूड़े ना चाहिए, और फिर आपको देखना wrthat enga होगो, अगर बलाप किया वह झाए नहीं हो लेकिन अगर आपने किसी किसाथ गलत किया है गल्ती आपकी भी हो सकती है, तो आप भी देखें, आप भी सोचें, पीछे जाएं, देखें, आपने किस के साथ, गलीफ किसको दी थी, किसको हर्ट किया था, किसका दिल तोड़ा था, जो आपका तूट रहा है, या अगर जिस इंसान के साथ आप डील कर रहे हो सकता है, उस मुझे नहीं पता आपके पाटनर ने ऐसा कुछ किया है तो जिसकी विजा से आपको मिल रहा है यह अगर आपने किसी के साथ पास में किया था तो यह आपके साथ हो रहा है यह जिन लोगों के साथ आप है रिलेशनaship में या आप connected है यह लोग past life से है शायद इस lifetime में अगर आपने ऐसा कुछ नहीं किया तो past life का करमा है जो आपको इस lifetime में heal करना है अपने लिए stand लेना है और patience रखना है एक किसम का आपके लिए इमतिहान है अजमाईश है टेस्ट है whatever it is और अगर आप किसी के साथ relationship में थे और उस इंसान ने आपको cheat किया है hurt किया जूट बोला है किसी और चीज को चुना वादा खिलाफी की जो भी किया आपको दिल तोड़ा जो भी है whatever आप देखेंगे कि उस इंसान के साथ भी होगा यह हो नहीं सकता कि ऊपर वाला आपको आप इसे कुछ लोग के लिए यहां पर लग रहा है कि आपकी future की planning चल रही है या आप कुछ सोचना चाहरे है और आप इसे कुछ लोग वेट करें मैंने जैसे कहा इस इंसान का वेट करें या oh my god six of cups of lovers soul metal twin flames की बात करता है definitely यह connection काफी pure है काफी beautiful connection है इस इंसान के साथ आप pentacles अभी start होने वाले आप इनको मिले नहीं है अभी जा आप इनको जानते नहीं है मिले नहीं है और अगर मिले है तो आपको wait है कि कब यह start होगा कब हम दोनों मिलेंगे कब हमारी यह दूरी खतम होगी अच्छा मुझे एक चीज़ यह नज़रा रही है क्योंकि आपको पता रहा है that this is your partner सोचें ज़रा वो भी देखें pay attention to it क्योंकि मुझे ऐसे लगते है कि आपको universe already guide कर रहे है आपके soulmate की तरफ आपके true love की तरफ with the lovers या twin flame की तरफ तो शायद आपको with the two of wands आपको इंतजार है आप देखना चाहते हो कब कैसे कहां इंसे मुलाकात होगी क्योंकि यह इंसान already आपके साथ connected है spiritually या intuitively, emotionally हो सकता है आप दोनों में distance है इस वक्त अब distance का मतलब यह है कि यह इंसान आपसे बिलकुल तूर है distance का मतल सकता है you already met this person ज्यादा तर लोग आप इंको जानते है तो इस इंसान के साथ आपकी reunion reconciliation होने वाली है with the karma six of cups यह पो इंसान है जिसको आप चाहा के भी मतलब नफरत नहीं कर सकते with the six of cups क्योंकि आपको इस इंसान से love है आपको इस इंसान से प्यार है आपको इस इंसान के साथ जो connection है वो काफी strong feel होता है अच्छा है जैसे मैंने का आप यह friend भी हो सकता है lover भी है आपका sibling भी है बहन भाई भी है जिनके साथ भी आपका connection है वो आपसे मिलना जाते है but three of pentacles आपने देखना है कि आप इन चीजों को कैसे देख रहे हो इन रिष्टों को आप कैसे देख र लेकिन जिसकी आपको इन तलाश है उस इनसान को भी आपकी है जिसका आप wait कर Thanks for you यो इन्सान भी आपमें इंट्रेस्टेट है, कोई आपमें इंट्रेस्टेट भी हो सकते हैं, अपनी फिलिंग को एक्स्प्रेस करना चाहा ह toi है है explain करना चाह रहे, मिलना चाह रहे और यह कुछ लोगं के लिए भी हो सकते है, यह बिलकुल new start है आप इस इंसान को नहीं जानते but your soul, your soul is keep telling you कि यह इंसान आ रहे यह इस रास्ते पर चलो, यह चीज़ करो आपको मिलेगा, अच्छा, creative अगर मैं देखूं इस work के through भी आप किसी को मिलने वाले है, किसी के साथ आपकी collaboration होने वाली है, business आगे बढ़ेगा job आगे बढ़ेगी, कुई आपको offer करना चाहता है कुछ चीज लेकिन ऐसा लग रहे है कि आपके दर्म्यान में आपकी life में कोई ऐसा इंसान आने वाला है आप लोग के लिए देखते हैं, आप लोग के लिए देखते हैं, आप लोग के लिए देखते हैं, आप लोग के लिए लोग के लिए लोग कैसा रहेगा, Knight of Cups and King of Cups, वाव Who is this person, coming your way Okay, कुछ लोग के लिए यहां पर definitely it's a proposal, यह कोई आपको परपोस करना चाह रहा है, किसी की feelings आपको लेके बहुत strong है, Six of Cups, ओ, यह आपका friend हो सकता है, कुछ लोग के लिए आपका friend ही आप में interested है, या आपका कोई relationship with a Six of Cups, ऐसा इंसान जिसको आप बच्पन से जानते हैं, friend, lover, not बच्पन से lover तो नहीं हो सकता, maybe friend, या neighbor, कुछ ऐसा इंसान जिसको आप जानते हैं, शायद बच्पन से जानते हैं आप इस इंसान को, यह हो सकता है कि इस इंसान के साथ आपका बच्पन गुजरा है, शायद class fellows, you know, students रहे होंगे आप, या कुई ऐसी nostalgia memories आएंगी with a Six इस इंसान के साथ, जो आपको लगेगा, इस इंसान को मिलते ही, आपको लगेगा कि वाव, आप इस इंसान को जानते हो, तो मुझे ऐसे लगते है, somebody is coming into your life, परपोजल आ सकता है किसी का, परपोजल आ सकता है, और आप जैसे इस इंसान को मिलेंगे, आपको लगेगा, लवर भी आपकी लाइफ में आ सकता है for a want look at this I love that, कि ये दोनों काट साथ में आएं तो proposal, it's a proposal या तो आपका रिष्टा होने वाला है या आपकी family में किसी को होने वाला है let's say कि आपके friends cousins, आपके अपने भेंभाई siblings, family में ही किसी का आप function attend करने वाले हो इसी week में या upcoming four to six weeks के अंदर किसी की शादी हो सकती है, बात हो सकती है strength, but I think कुई आपको like करता है, कुई आपको पसंद करता है और कफी अर्शे से ये इंसान आपको पसंद कर रहा है आपको बने feeling express करना लेकिन की नहीं है, शायद इस इंसान ने eight of cups, yes, हो सकता है ये वो इंसान है, जिसके साथ आप separation में है ठीक है, आप दोने एक दुसरे से बात नहीं कर रहे हैं इस वाद कांटाक्ट नहीं है अच्छा, आपको अपना कोई family member या relative या कोई ऐसे इंसान भी प्रेंड भी हो सकता है, जिसके साथ आप बात नहीं कर रहे थे, शायद दुबारा से मिलना जुलना हो, किसी की शादी पे, किसी के फंक्शन पे ये किसी जगा पे आप इनको देखेंगे, मिलेंगे और बहुत सारी memories आपके दिमाग में आजाएंगी, ऐसी चीज़े मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है, कुछ लोगं के लिए लेकिन relationship wise, अगर यहाँ पे देखा जाए, तो मुझे लग रहे है कि आपकी life में, या तो आपका किसी का घर में proposal आने वाला है, या स्रिष्टा तैय हो सकता है किसी का, या किसी और की शादी है, जो आप अटेंड करेंगे, वहाँ पे आप अपने कुई पुराने बिश्रे दोस्तों से मिलेंगे, कजन से मिलेंगे, रेल्टिफ से, ये चीज़ भी नज़र आ रही है Wheel of Fortune Something is changing, आपकी life में कुछ चीज़ हो रही है, और जो चेज़ आ रहे है आपकी life में, वो इस शादी से आ रहे है, इस function से आ रहे है, इस invitation से आ रहे है, जो भी है या तो आप किसी की शादी है टेंड करेंगे, वहाँ पे किसी से मलकात होगी, आप किसी से मिलने वाले है, कहीं पे आप invited भी होगी, मुझे ऐसे लगता है कि कुई आपको invite करना चाहता है कहीं पे, किसी function पे, event पे, festival पे, और आप वहाँ specially invited होगे, और जब आप वहाँ जाएंगे, तो हो सकते है वहाँ पे आप अपने friends, cousins, relatives या, किसी ऐसे इंसान से भी मिलेंगे, जिसके साथ आपका connection built up होगा, शायद मेबी, वहाँ पे कुई आपको पसंद कर ले, या आपको कोई पसंद आ जाए, लेकिन यहाँ पे एक चीज़ और भी नज़र आ रही है कि कोई आपके साथ interested है, और आपको मिलना चाहता है, one and one date भी हो सकती है, मतलब यह इंसान आप में romantically interested है, तो यह इंसान अपनी family को आपसे मिलवाना चाहता है, बहुत interested, पहले interested हो सकता है इंसान आपको बहुत environment हो, हो सकता है, आप दोने दुसरे से बात नहीं करें, इस वक्त कोई वज़ा और भी हो सकती है, जिसकी वज़ा से आप दोनों के दर्म्यान में कोई separation हो गई थी, I don't know, या आपको लगा के सही नहीं है इस इंसान से बात करना, जो भी वज़ा थी, यह वो इंसान भी हो सकत किसी को पहले इंट्रस्टिद थे किसी के अंदर, कोई आपका ग्रश था, यह जासे आप किसी को पसंद करते हैं, और आफ्टर सम टाइम, कुछ हरसे के बार जब आप दोबारा देखते हैं उस इंसान को, आप बोलते हैं वाव, यह इंसान तो कितना चेंज हो गया है, इस आप काफी चेंज हो गया है, और इस इंसान की फिलिंग्स आपको लेके काफी स्ट्रॉंग और डीप हो रही है, और इंसान का पर्स्पेक्टिव आपको लेके चेंज हो रहा है, उनको लगता है कि आप से शादी करनी है, इस इंसान को यह भी हो सकता है, यह यह इंसान रोम साथ आप पहले इंट्रस्टिट थे आप जाते थे कि रिलेशन्शिप हो डेट हो शादी हो उस इंसान से भी आपकी मुलगाता हो सकती है क्योंकि मैं ऐसा लग रहे है कि कुछ ना कुछ ओल्ड फ्लेम या ओल्ड फ्लिंग दुबारा रीस पार्क दुबारा हो सकती है किसी के स आप वसकते लियों के साथ डील कर रहे हैं सजचेटेरियर स्पाइसीज पायर साइन या वाटर साइन और अगर आप सिंगल है तो आपको ऐसे इंसान का वेट है जो काफी रोमेंटिक हो सोलमेट हो जो इंसान आपके आपसे शादी करें जिसके साथ आपकी फैमिली हो बच् में मकाई ऊपर अपकी फैमिली में गिसी के लिए या आप किसी फैमिली का यहां ने हो वाली हो गोफर इस लेट सीः किंएर यहांपर यहां अवी एड़ल की थो आप तो इस Great Rumya को लेकर जो लोग मैरेग मैं उनकी बात भी कर ही हैं शाद बच्छों आर फैमिली relationships on या फैमिली में या रेलेटिव में या जैसे आपकी गेट तोगेधर है काफी सारी चीज़ें जैसे ओल्ड फ्रेंड है ओल्ड पीपल है वो दुबारा मिलेंगे बात करेंगे किसी फंक्शन इवेंट जगह पर किसी के घर में आपके घर में भी कोई आ सकता है ऐसे चीज़ भी लग रही है किसी के साथ आपकी दुबारा रीकंसिलियेशन हो सकती है कोई फ्रेंड है लवर है कजन है में भी कुई celebration हो सकती है मुझे नहीं पता कि इसी वीक में या इसी मन्त में किसी का बेबी होने वाला है शायद आप वहां पे इन्वाइट होंगे किसी की बर्त्रे भी हो सकती है शायद आप इन्वाइट हो अच्छा हो सकते है आप 1010 नंबर बहुत ज़्यादा देख रहे होंगे आप हो सकते है किसी को 2024 में मिले है यह 2020 में किसी को मिले थे कुछ लों के लिए यह टाइम पीरिएट भी है शायद आप इनको तब से जानते है यह यह इन्सान आपको तब से जानते है 2020 से या 2024 में आप इस इंसान की तरफ काफी दिफेंसिव थे आप इस इनसान को समय इस तरीके से नहीं देख रहे थे लेकिन अब आपका माइड चेंज हो गाए या आपका माइड चेंज हो रहा है किसी को लेके या इस इंसान का माइड आपको लेके काफी चेंज हो रहा है जो भी है, whatever it is लेकिन ऐस लग रहे है emotionally मुझे लग रहे है कि आप isolate रहेंगे शायद अपने friends या family से आपको थोड़ सा time भी spend करेंगे मैं single long की बात कर रही हूँ शायद आपको थोड़ सा time चाहिए isolation के लिए अपने आपको दुबारा अपने inner child पे शायद आप बहुत ज़्याद work कर रहे हैं कर रहे हैं वो बहुत जरूरी है आपके लिए और कोई good news आपको career में भी मिल सकती है especially जो लोग घर से काम कर रहे हैं let's say you're working from home या आप को creative business कर रहे हो या आपको कोई artist है content creator है या आप अपना कोई skill है आपका कोई या किसी के साथ आपकी business partnership है उन लोग के लिए बहुत benefit होगा ये वाला week अच्छा रहेगा लेकिन जो लोग हो सकते हैं आप में से कुछ लोग difficulty भी हो रही है आपको struggle भी हो रही है job ढूंडने में लेकिन आप give up नहीं करेंगे और आपको अपने dreams पे give up नहीं करना अच्छा आपका patience भी test हो सकता है या आपकी हिम्मत भी कि किस चीज़ पे आप give up नहीं कर रहे हैं जो भी चीज़ है relationship wise भी मैं आपको एडवाइस करूंगी यहाँ पे नजर आ रहे है कि आप अपने standards लोग नहीं कीजिएगा इवन चाहे जो भी आपको बोल रहा है कि ऐसा नहीं हो सकता ऐसा partner नहीं मिलेगा ऐसा lover नहीं मिलेगा ऐसे चीज़े नहीं मिलेगा नहीं अपना standard आपने लोग नहीं करना क्योंकि जो आपकी expectations है आपको उस तरह का partner मिलेगा या उस तरह का partner आ रहा है या मिल चुका है आप अपनी जो good news है वो भी आप सोच समझ के शेयर कीजिएगा कि आप किसके साथ कर रहे हैं ठीक है यह वाला वी काप के लिए इस तरह की एनरजी कुछ दिखा रहे हैं यह आपकी reading है आपकी रीडिंग है आप लोगों के लिए रेख लेते हैं यह वाला साइन के साथ दील कर रहे हैं पाइसी सेंसर स्कॉर्प्यों आपको किसी का इंतजार हो सकता है यह कुई आपका वेट कर रहे हैं ठीक है कुई आपका वेट कर रहे है या आपको किसी का इंतजार है आप किसी से मिलना चाहरे है बात करना चाहरे है ठीक है नाइन आफ पेंट Ice of Pentacles , Zielsa , तो आशसे लगरा है कि आपकी किसी के साथ नू बिगिनेंग स्टार्ट होने वाली है आपकी किसी के साथ नू फरेंशिब स्टार्ट हो सकती है ज़रूर्य ही नहीं है कि ये रोमैंटिक रिलेशनशिप हो लेकिन हो सकता है ये यह पर King of Cups है Pisces Cancer score यह इंसान जिसके लिए जो आपको बहुत पसंद करता है, यह इंसान आपकी तरफ attractive हो सकता है, आप दोनों एक दूसरे की तरफ attractive भी हो सकते हैं, किसी कोई ऐसा इंसान जो आपके साथ work करना चाता है, friendship करना चाता है, आपसे relationship में आना चाता है, आपको जानना चाहता है closely कि आप किस तरह के इंसान हो तो यह चीज़ यहाँ पर built हो, आप होती भी नजर आ रही है इसी week में अगर आप इस इंसान को already जानते हैं let's say आप दोनों कठे काम करते हैं, work करते हैं आप friends हैं, यह कहीं न कहीं आप एक दुसरे को जानते हैं mutual friends हैं, यह कहीं न कहीं आप एक दुसरे को देखते हैं, मिलते हैं तो यह इंसान आपकी तरफ effort करना चाहता है, आपसे मिलना चाहता है, बात करना चाहता है आपके करीब आना चाता है Six of Cups यहाँ पर friendship की बात करता है तो हो सकता है यह आपका कोई ऐसा इंसान है जिसके साथ आपकी friendship स्टार्ट हो कोई ऐसा इंसान जिसके साथ आपकी work से related, business से related partnership स्टार्ट हो और फिर आप एक दूसरे के साथ friends बन जाए ठीक है, यह चीज़ भी यहाँ पर नजर आ रहा है कोई new इंसान आपकी life में enter होने वाला है because I think आपको patiently किसी का wait है किसी का इंतजार है आप किसी ऐसा इंसान का wait करे हो जो आपकी life में आप serious इंसान का wait करे हो कोई ऐसा इंसान जिसके साथ आपका future हो बच्चों की planning हो शादी की planning हो जो लोक सिंकल है मैं उनकी बात करे हूँ and chances are कि आप किसी ऐसा इंसान से आप मिलने वाले हो या कोई ऐसा इंसान आपको मिल गया है जिससे आपको लगता है कि आपका इंतजार जो है वो खतम हुआ ऐसा लग रहे हैं जाते है and यहाँ पर नज़र आ रहे है and इस परसन विल दू इट yes, seven of swords seven seven बोत आ रहा है तो हो सकते आप देख रहे हो one seven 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 ठीक है यहाँ पर next card है full and strength अब आप उसकते लियो एक्वेरियस या एरीस के साथ भी धील करे है wheel of fortune, pisces और sagittarius तो time change हो रहा है king of pentacle interesting okay, यहाँ पर एक चीज़ बहुत strong नज़र आ रही है कि कोई अच्छा, एक चीज़ तो मैं आपको यहाँ पर नज़र बताऊंगी एक तो वो है जो आपका अपना carrier है look at this, king of pentacle, nine of pentacle, wheel of fortune wow, your life is changing आपका हो सकता है या तो आपको क्यों new job मिलने वाली है जो आपको financially stable करेगी ठीक है, financially stable करेगी आपकी luck change हो सकती है let's say, आपको promotion मिल सकती है अपने work में, जो भी आप काम स्वक्र कर रहे है उसमें promotion आपका लग सकता है, bonus लग सकता है साल के end होने पे आपको कोई तरक्की मिल सकती है या आपका transfer हो सकता है कोई new चीज़ आपकी life में add हो रही है career में, business में, ठीक है और यह कोई चीज new आप start कर रहे है जो आपको, आपको future में आपके time के साथ काम करेगी, ठीक है आपकोई new extra, let's say, degree या professional skill आपको सीख रहे है आपको, you know, talent आपका नज़र आएगा आपको progress मिलेगी, आपका boss या आप खुद अगर कोई काम कर रहे हैं तो उसकी, आपकी position में अच्छा एक reputation में आपका अच्छा impression जाएगा, ठीक है, इस तरह यह जीज़ नज़र आ रही है लेकिन इनकी job नहीं है उनके इस चाम पे 100% chances है कि आपको job लगने के chances हैं आपकी new opportunity आ सकती है, जो आप में new चीज में आपकी apply कर सकते हैं और वहाँ पे आप lucky होंगे, you will be selected अगर इस तरह की कोई job आ रही है तो उसमें जरूर try करें आपकी luck लग सकती है आपकी promotion हो सकती है, शायद new year से new first month से ही आपकी new जगा पे promotion हो सकती है new place पे आपका transfer हो सकते है अगर आपका कोई business है तो वह बहुत आगे जाने वाला है आप अपने business में कोई चीज news introduce करवा सकते हैं या किसी के साथ क्योंकि यहाँ पे लग रहे है और आपको शायद उस इंसान का इंतजार है या कोई ऐसा इंसान जो खुद भाग के गया था खुद आप से को घोस्ट किया और उस इंसान को लगा कि आप चेस करोगे ठीक है आप इस इंसान के पीछे पीछे भागोगे इस इनսान को शयद यह इनलख फैमी भी हो सकती है कि आज भी आप इनका इंतजार कर रहे हो लेकिन ऐसा है नहीं और कुछ नहीं के लिए हो सकता है क्योंगे आप ने इस इन्सान को चेज नहीं किया ये चीज इस इन्सान को disturb करी है बहुत ज़्यादा एक तो वो इंसान है, जो इस तरह का इंसान है, जो आपके पास आएगा, उनको लगत आप चेस करोगे, आप उनके पीछे भागोगे, आप आज भी उनका इंदिजार कर रहे हो, यह इस इंसान की खरोड़ फैमी हो सकती है by the way, तो यह इंसान दोबारा ट्राय करेगा आपे, और एक वो इंसान है, जो आपकी लाइफ में न्यू परसन बन के आने वाले है, तो शायद आपके पास आप्शन है, दो लोगों की, लेकिन आप डिसाइड करोगे, मुझे ऐसे लगता है, most of you will go with the new person, एसा इंसान जो फाइनेशली स्टेपल होगा, एसा इंसान जो आपकी इसान की लाइफ में कुछ सीरियस चीज लेके आएगा, एसा इंसान जो आपको अप्रिशेट करेगा, इस इंसान की लव लेंग्वेज गिविंग गिफ्ट होगा, और ये भी हो सकता है, कि आप इनको वर्क के थूरू, जॉब, प्रफेशन अपने के थूरू, आप नियू जगह पे, अगर कुई जगह, नियू जगह पे आप जा रहे हैं, कुछ नया ट्राय करें, वहाँ पे आप इनको मिलेंगे, या नियू येर में आप इनको मिलेंगे, कुछ नियू आपकी लाइफ में एंटर होने वाला है, स्टार्ट होने वाला है, कुछ चीज़ें चेंज होंगी यह आप अपने अंदर एक चेंज लेके आ रहे हो जिसकी वज़ा से आप काफी सारे लोगों को अट्राक्ट करोंगे यह चीज भी मिज़ा नजर आ रही है या तो आपकी कोई अच्छी सॉलिड नौकरी लगने वाली है पोजिशन आपको मिलने वाली है जिसकी विज़ा से काफी सारे लोग आपकी तरफ बागे-बागे आएंगे रिलेशन्शेप में या अट्राक्टिव होंगे या आपको कुई ऐसी आपका बिजनेस है वो फ्लॉरिश हो सकता है नाइन पेंट लिब्रा या जमनाई एक वेरियस भी है यहां पे बाइद वाई सकते हैं जिनके साथ आप डील कर रहे हैं या पाइसेज तो कुछ ना कुछ तो चेंज होगा मुझे ऐसे लगता है कि कोई आप किसी के साथ new friendship में या new business में जाने वाले हैं definitely या आप एक new जगा पे apply करना वाले हैं वो आपके लिए benefit होगा आप lucky हो सकते हैं और अगर आपका खुद का कुई business आपका है वो आगे बढ़ने वाले मुझे लग रहे हैं उसमें आप कुछ introduce करवा रहे हैं या आप किसी क मन में दिल में आपके लिए feelings भी हैं लेकिन इस इस इंसान के दिल में और यह है कि दिज भी है कि आपके बाग में कि क्लोग में Ium यह चीज़ भी हो सकती है, आपके पस दो option भी है कुछ लोग उनके लिए आपके पस दो choice होगी लेकिन overall यह week आपका बहुत अच्छा नजर आ रहा है financially मुझे बहुत अच्छी चीज़ें आपके लिए improve होती ही नजर आ रही है कोई पुराना बिच्रावाद दोस्त भी आपकी life में दुबारा enter हो सकता है, ऐसा इंसान जिसके साथ आपने cut off किया था बात नहीं कर रहे थे उनके साथ आपका दुबारा मिलना हो सकता है या वो दुबारा re-entry मार सकता है वो इंसान लेकिन मुझे नहीं लगता कि आप सोच समझ के decision लीजिएगा ऐसे ही आप कोई decision मत ले लीजिएगा relationship-wise भी सोच समझ के आप चूज कीजिएगा कि कौन सा partner आपके लिए best है ठीक है? मुझे लगते कि कुई आप में interested है कोई आपसे बात करना चाह रहे और कोई आपकी तरफ ये offer ले की आना चाह रहे लेकिन हो सकते हैं इस इंसान को इंतजार है आपका या हो सकते हैं इंसान इंतजार करकर के तंग आ चुक है तो ये इंसान definitely finally एक plan के साथ proper plan के साथ आपके पास आ रहे लेकिन something is changing, आपकी life में definitely आपको कोई gift भी मिल सकता है somebody want to give you a gift या ये इंसान आपके लिए gift बन के आ रहे है, एक blessing जो आपकी life को change कर सकता है, ये जो offer आपको पास आएगी ये आपके लिए एक blessing होगी, so get ready ये आपकी reading है, I will see you later, bye